इस वर्ष आजादी की 75 वर्ष गाट बनाते हुए पूरे देश भर में आजादी का अमरित महोस्व मनाये गया। इस मौके पर स्कूली बच्चों ने तिरंगा रेली निकाली और आम जन्मानस को तिरंगा भेट किया। आजादी के 75 वर्ष गाट पर आजादी का अमरित महोस्व मनाते हुए हाउसिंग बूर्ड भिलाइस्थित नाकसेन हायर सेकंडरी स्कूल के बच्चों ने अपने गुरुजनों के मार्ग दर्शन में तिरंगा रेली निकाली और शहर भर में स्वतंतरता दिवस अमर रहे के नारे लगाते हुए आम जन्मानस को तिरंगा भेट किया। और लोगों से अपील की कि हमें अपने तिरंगे जंडे का संबान करना है और इसकी सान में गुस्ता की करने वालों को सबग भी सिखाना है। नाक्सेन हार सेकंडरी स्कूल के इन बच्चों ने हाथों में तिरंगा जंडा थाम रहा था और इस रेली में एक विध्यारती फौजी की वेजबुशा में इस तिरंगे रेली का नेतरितVOKरता नजर आया। स्कूल के गुरुजनों ने भी अपने विद्यारतियों के साथ कदम से कदम मिलाया और रैली में शरीक हुए नाकसेन हायर सेकंडरी स्कूल की प्राचारिया दीक्षा मिश्राम ने आजादी के अमरित महुस्थप पर स्कूल द्वारा निकाले गए तिरंगा रैली के उद्दिश को बताया जी मकसद यह है जिस तरीके से हुमारे जो ग्रदान मत्री जी नरेंबर मोजी जी जो इस साल मुहीं निकाले है 75th Independence Day में हर घर किरंगा जोकि हम यह बच्चों को हर हफ्ते अव्यर कर रहे हैं एक हफ्ते पहने से कि बच्चे अपने घर के आन्यान में किरंगा फैरा है और टीन तक प्षो रहे हैं इसकी दिवासर है और यह रेली हम इसने निकाल रहे हैं ताकि सब लोगों में शतंत्रता जीवतिवस की जागरुपता है और इसके साथ साथ हम लोगों ने इस साथ हमारे बच्चे के खूँ सारे जो यहाँ पे परिजन है जो यहाँ पे कॉबन पीपल है हमारे नाकसन की तरफ से एक-एक फ्लाग देते उनकों इंडिपेंडेंस डे विश्ट किया जा रहा है साथ ही देश के पर्थान मंत्री नरेंदर मोदी के आवान पर आजादी का अमरित महोस्वा मनाते हुए हर खर्त रंगा अभियान को भी सफल बनाया गया ग्रेंडेसीन निउस के लिए भिलाई से संतो शर्मागरी पोर्ट